साथियों नमस्कार। प्रदेश के जितने भी अतिथि शिक्षक संघ के पदाधिकारी हैं, सभी अतिथि शिक्षकों के नियमितीकरण के लिए प्रयासरत हैं। इसमें आप देख सकते हैं कि शंभू चरण दुबे ने सभी जिला अध्यक्षों के साथ एक मीटिंग रखी और विभागीय परीक्षा लेकर अतिथि शिक्षकों को नियमित किया जाए, इस पर बात शंभू चरण जी ने की है। यह आज की ही न्यूज़ है जो गुरुवार को इन्होंने मीटिंग ली है और मीटिंग में कहा है कि जितने भी अतिथि शिक्षक हैं इनकी विभागीय परीक्षा ली जाए और जितने भी नॉन डीएड बीएड हैं उनको विभागीय परीक्षा लेने के बाद शासकीय तरीके से ही उनको डीएड बीएड कराया जाए। देखिए पूरी खबर। अतिथि शिक्षकों को विभागीय परीक्षा लेकर नियमित किया जाए, साथ ही जिन शिक्षकों का डीएड बीएड नहीं हुआ है उनको शासन स्तर पर प्रशिक्षण देकर प्रशिक्षित किया जाए। उक्त मांग गुरुवार को अतिथि शिक्षक संघर्ष समिति समिति की सतना में संपन्न प्रदेश पदाधिकारियों की बैठक में की गई। अतिथि शिक्षक संघर्ष समिति के प्रांतीय अध्यक्ष शंभूचरण दुबे की अध्यक्षता में गुरुवार को सतना में संगठन के प्रदेश पदाधिकारियों की बैठक संपन्न हुई। बैठक में सभी जिलों के अध्यक्ष भी उपस्थित थे। बैठक में प्रदेश की नई सरकार से मांग की गई है कि पिछले 12 वर्षों से कार्यरत रहे अतिथि शिक्षकों को तत्काल नियमित कर उन्हें पुनः पदस्थापित किया जाए। अतिथि शिक्षकों को विभागीय परीक्षा लेकर नियमित किया जाए। साथ ही डीएड बीएड जिन अतिथि शिक्षकों का नहीं हुआ उनको शासन स्तर पर प्रशिक्षण दिया जाए और 12 माह का वेतनमान भी दिया जाए। प्रदेश अध्यक्ष ने यह भी कहा कि कांग्रेस ने हमारी मांगों को वचन पत्र में शामिल किया था, जिसके तद तदुपरांत अतिथि शिक्षकों ने मध्य प्रदेश के पूरे इक्यावन जिलों में कांग्रेस पार्टी के लिए प्रचार प्रसार किया तथा सत्ता परिवर्तन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। इस तारतम्य में सभी अतिथि शिक्षक यशस्वी मुख्यमंत्री कमलनाथ जी का राजधानी भोपाल में स्वागत सम्मान साल और श्रीफल भेंट कर करना चाहते हैं और मुख्यमंत्री जी से वचन पत्र में शामिल उनकी बहुप्रतीक्षित मांग पूर्ण करने के लिए तत्काल कदम उठाने की मांग करते हैं। तो आपने देखा कि जितने भी हमारे अतिथि शिक्षक संघ के पदाधिकारी हैं, यहाँ पर शंभूचरण दुबे जी हैं और हमारे एक प्रदेश अध्यक्ष जी हैं, बीणा जी हैं, हैं लगातार कांग्रेस परिवर्तन के बाद और भी तेज हो गए हैं अपने प्रयासों में और नियमित करने के लिए मांग निरंतर करते जा रहे हैं। और अभी हमने पिछली वीडियो में आपको एक आदेश दिखाया था जिसमें छत्तीसगढ़ की कांग्रेस सरकार ने भी जो दैनिक वेतनभोगी कर्मचारी हैं, संविदा कर्मचारी हैं, उनको नियमित कर दिया है तीन तारीख को। तो उसी की तर्ज पर अब आसार भी हैं कि मध्य प्रदेश में भी वह हो सकता है, क्योंकि छत्तीसगढ़ में कांग्रेस की सरकार है। उसी प्रकार मध्य प्रदेश में भी कांग्रेस की सरकार है और लगभग मध्य प्रदेश वचन पत्र, छत्तीसगढ़ वचन पत्र और राजस्थान वचन पत्र के जितने भी बिंदु शामिल शामिल किए गए थे वो लगभग सभी बिंदु एक समान थे, यानी तीनों स्टेटों में जो वचन पत्र किए गए थे वो लगभग समान थे। तो मध्य प्रदेश में भी नियमितीकरण का बिंदु उसमें किया गया है। तो इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि मध्य प्रदेश के जो अतिथि शिक्षक हैं वो भी निश्चित तौर पर नियमित किए जा सकते हैं। दोस्तों, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को ज़रूर दबाएँ। धन्यवाद।